विगत तीन वर्षों में prayas ek pahal नाम की जो एक टीम है, जो एक संस्था है, ये बहुत ही बढ़िया काम कर रही है, सामाजिक काम कर रही है और आज उनका तीसरा वर्षगांठ पूरा हुआ है। तो हमारी तरफ से पूरी टीम को दिल से thank you, धन्यवाद और शुभकामनाएं आपको। आप ऐसे ही आगे काम करते रहिए और समाज के लिए बहुत कम लोग होते हैं जो ऐसे आगे आते हैं, तो भगवान जो है ना आपकी जितनी भी मनोकामनाएं हैं वो पूरी करे और हमारी बेस्ट विशेज़ है आपको। Thank you.
नमस्कार, मैं Manish Kumar talent coaching center का मैनेजिंग डायरेक्टर बोल रहा हूँ। सबसे पहले तो prayas ek pahal को सफलता के तीन वर्ष पूरे होने पर बहुत बहुत बधाई। आपने बहुत ही सफल तीन वर्ष पूरे किए। मैं आपके बारे में मोबाइल फ़ोन के माध्यम से ही जान पाया था। आपने जब यह संस्था बनाई थी तो साथ ही साथ एक न्यूज़ चैनल भी आपने स्टार्ट किया था, जो कि अभी भी है, prayas news. शुरू में बड़ा अजीब होता था, बड़ी संख्या में लोगों को आपने जोड़ा था इस prayas news में। लोग कई बार अनाप शनाप मैसेज भी इसमें डालते थे और आप उसको कंट्रोल करने के लिए चौबीस घंटे ऑनलाइन रहते थे। तो कई बार हम लोग आपस में हंसी मजाक भी करते थे कि कोई आदमी चौबीस घंटा कैसे रह सकता है इसको मेंटेन करने के लिए। लेकिन बाद में इस क्षेत्र का सबसे विश्वस्त न्यूज़ चैनल बन गया आपका, और कहीं ना कहीं आप लोगों की इसमें दृढ़ संकल्प सोच थी, क्योंकि कई बार हमने देखा है कि बहुत सारे संगठन शुरू होते युवाओं के द्वारा, लेकिन आपसी मनमुटाव और तालमेल की कमी के चलते बहुत जल्द ही वो समाप्त हो जाते हैं। लेकिन आप आपके साथ ऐसा नहीं हुआ। और prayas ek pahal की बात है तो शुरुआत में हमने देखा कि आपने वृक्षारोपण अभियान चलाया, उसके बाद वस्त्र अभियान चलाया, नेकी की दीवार आप बनाए थे, जहां लोग अपने कपड़े वहां रख देते थे, गरीब वहां से जाके ले लेते थे। तो हर अभियान आपका पिछली अभियान से अच्छा होता था और सफल होता था। और सबसे अच्छा अभियान आपका हाल फिलहाल में ये कोविड नाइन्टीन की जो समस्या है पूरे विश्व भर की, उसमें आपने जो वर्क किया, जो काम किया, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और बहुत डेडिकेशन के साथ किया, बहुत समर्पण के साथ किया। और आप लोगों के कार्य को देखकर ही आ, मेरे मन में विचार आया, कई दोस्तों के साथ शेयर करता हूँ कि हम लोग अगर जो थोड़ा बहुत अगर सक्षम है, थोड़ा बहुत आर्थिक सहयोग देना चाहते हैं तो प्रधानमंत्री राहत कोष या मुख्यमंत्री राहत कोष में देने से अच्छा है कि आप जैसे विश्वस्त एन जी ओ को दें, क्योंकि आप जो है पूरी तरह से समर्पित हैं और हमारे पैसे जो है, जनता के पैसे जो है, गरीबों तक पहुंच पाता। अन्यथा प्रधानमंत्री राहत कोष और मुख्यमंत्री राहत कोष का पैसा तो भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाता है। तो निश्चित तौर पर आपने बहुत ही अच्छा काम किया है। और आपने पूछा कि कोई सुझाव दीजिए कि हम क्या सुधार कर सकते हैं, तो मुझे लगता है कि सुधार करने से ज़्यादा महत्वपूर्ण है मेंटेन रखना। कोई भी संस्था की जो गुणवत्ता होती है, उसकी जो विश्वसनीयता होती है, उसको मेंटेन करना सबसे चैलेंज होता है। आप उसको मेंटेन करिए, मेंटेन करना चाहिए। और काम बहुत अच्छा आपका है, आपको बहुत बहुत शुभकामना। आप काम में लगे रहें और सामाजिक विषयों में आप जो काम कर रहे हैं वही विषय सबसे अच्छा है, क्योंकि राजनीतिक मुद्दों पर आप कोई भी राय रखेंगे तो उसमें विचारधारा का टकराव तो होता ही है, पर सामाजिक विषयों में पूरे समाज का सहयोग मिलता है। मुझे लगता है कि निन्यानवे परसेंट सहयोग मिलता है। तो इस विषयों में आप आगे बढ़ें और दुनिया में जब तक सामाजिक समस्या रहेगी, काम करने के अनेकों अवसर हैं। आप जैसे लोग अगर काम करेंगे तभी समाज की समस्याएं भी कम होंगी। तो फिर से आपको बहुत बहुत शुभकामना, आपको बहुत बहुत बधाई।